Hello everyone, मेरा नाम हर्षे और आप सभी ही का स्वागत है इस Android Development Tutorial Series में जिसमें हम एक Video Player Application बनाने वाले हैं, From Scratch So, अब बात करते हैं, वो Application कैसे दिखाई देगी या इस Course के बारे में थोड़ी सी बात करते हैं So, इस Course में जो Application बनाने वाले मैंने उसके कुछ Screenshots आपके सामने रखे हैं इस समय And in the next video मैं इसका Live Demo आपको Show करने वाला हूँ Okay, So, आप इन Screenshots को देख सकते हो अब बात करते है, Cross Pre-Requisites की Means आपको क्या क्या आना चाहिए ये Course स्टार्ट करने से पहले So, मैं ऐसा Assume करके चल रहा हूँ कि आज से पहले आपने थोड़ी बहुत Programming की हो आपको पता हो If-Else Statements क्या होती है, Loops क्या होती है, Variables क्या होती है And उसके अलावा, आइदर आपको Java या Kotlin इन दोनों से एक Programming Language आती हो अगर आपको Kotlin आती है, तो काफी अच्छी बात है अगर आपको Java आती है, तो इतनी चिंता करनी की कोई बात नहीं है क्योंकि Java and Kotlin काफी similar है And आप work कर सकते हो उसके साथ And उसके बाद, next requirement है कि आपने आज से पहले थोड़ी बहुत Android Development की हो Means आपको पता हो है कि Android Studio नाम का एक Tool है जिसके अंदर थोड़ी बहुत Android Development की जाती है And आपने छोटी मूटी Hello World जैसी Basic Apps बनाई हो Okay, अगर Apps नहीं भी बनाई तो भी ठीक है But थोड़ी बहुत Android Development आपने आज से पहले की हो And final and the most important prerequisite है इस course की A Will to Learn So, अगर आप सीखना चाते हो तो आपका स्वागत है इस course में मैं बहुत excited हूँ इस course के लिए What about you? So, that's it for this video Thank you for watching, see you in next video Bye-bye